नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बिल्कुल एक नए टॉपिक पे चर्चा करेंगे। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो बीएमएस के बाद मैन्युफैक्चरिंग में जाना चाहते हैं या ऐसे छात्र जिन्होंने रसशास्त्र भैषज्य कल्पना जैसे विषय से एमडी किया है तो वो भी मैन्युफैक्चरिंग में जाना चाहते हैं। ऐसे में उनका सवाल यह होता है कि अगर हम किसी भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को बनाना चाहें या अगर थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग कराते हैं तो ऐसे में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, कितना स्पेस उनको चाहिए, कितने स्टाफ चाहिए और कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट होने चाहिए और लाइसेंस के लिए हम कहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे इन सारी चीज़ों के बारे में कि अगर आप आयुर्वेदिक ड्रग मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हैं तो आपको किन-किन फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पे यह ध्यान ज़रूर रखना चाहिए कि हम जो भी नियम यहाँ पे बताएंगे वो समय-समय पे भारत सरकार और राज्य सरकार के द्वारा समय-समय पर बदलते रहते हैं। तो जब आप लाइसेंस के लिए अप्लाई करेंगे उस समय के नियम और कानून को ज़रूर एक बार देख लें और उसके बाद उसके अनुसार अप्लाई करें। मैन्युफैक्चरिंग का लाइसेंस लेने के जो भी रूल हैं काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, इसलिए हम कोशिश करेंगे कि सरल और आसान भाषा में हम आपको उन सारे डिटेल्स के बारे में बताएंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ में बेल बटन को प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे कि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। तो आयुर्वेद की ड्रग मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस लेने के लिए जो सबसे पहले ज़रूरी है कि आप जो है वो अपनी यूनिट, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहाँ पे बनाना चाहते हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है कि जब भी आप ऐसी कोई यूनिट डेवलप करना चाहते हैं तो जो प्रीमाइसेज हो, जो बिल्डिंग हो, वो इंडस्ट्रियल एरिया में होनी चाहिए, यानी कि किसी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी में आप इसे सेटअप नहीं कर सकते। तो सबसे पहले ज़रूरी है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की लोकेशन जो कि इंडस्ट्रियल एरिया में होनी चाहिए। जो बिल्डिंग है या तो आपके खुद की हो या आप उसे रेंट पर भी ले सकते हैं, लेकिन दोनों कंडीशंस में आपको इसके लिए डॉक्यूमेंट जो है प्रोवाइड करना पड़ेगा। अगर आपकी खुद की है तो ऑनरशिप सर्टिफिकेट देना पड़ेगा और अगर रेंट की है तो रेंट एग्रीमेंट आपको लाइसेंस की अप्लाई करते समय देना पड़ेगा। जो भी बिल्डिंग हो उसमें मिनिमम तीन कमरे ज़रूर होना चाहिए, एक जो है आपके ऑफिस के लिए, एक मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट के लिए और जो तीसरा है रॉ मटेरियल के स्टोरेज के लिए। तो ये मिनिमम आपके लिए तीन रूम ज़रूर होना चाहिए। और जो स्पेस है 1200 स्क्वायर फीट होना चाहिए पर ड्रग के अकॉर्डिंग, यानी कि अगर आप दो ड्रग बनाना चाहते हैं तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग स्पेस आपका बढ़ जाएगा, लेकिन सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं तो उसके रिक्वायरमेंट लगभग 1200 स्क्वायर फीट की होनी चाहिए। तो ये हो गया आपका जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाना चाहते हैं उसकी बिल्डिंग का। अब इसके बाद आता है कि नाम।
किसी भी कंपनी का जो है नाम है बहुत ही यूनिक होना चाहिए, क्योंकि नाम ही जो है पहचान है। जैसे कि जो भी हमारे पास आप देखते होंगे जो बड़े-बड़े मैन्युफैक्चरर्स हैं उनकी नाम ही उनकी पहचान है और नाम से ही आपकी जो भी कंपनी है उसकी क्वालिटी का ही पता चल जाता है और उसके प्रोडक्ट का ही पता चल जाता है। तो नाम जो है बिल्कुल आपका यूनिक होना चाहिए और कहीं ना कहीं जो है नाम अगर आप आयुर्वेद के प्रोडक्ट्स बनाना चाहते हैं तो उसका नाम जो है आयुर्वेद से ही मिलता जुलता होना चाहिए, जिससे कि अगर नाम सुनते ही किसी को भी अंदाज़ा लग जाए कि जो आपकी कंपनी है आयुर्वेद के प्रोडक्ट्स बनाती है। दूसरा इम्पॉर्टेंट जो फैक्टर होता है कि लोगो। आप देखते होंगे कि बहुत सी कंपनी का नाम नहीं लिखा रहता है, लेकिन लोगो देखकर ही आप बता सकते हैं कि ये प्रोडक्ट किस कंपनी का है। तो नाम यूनिक होना चाहिए, साथ में आपका लोगो भी यूनिक होना चाहिए, जिससे देखते ही लोगों को आपकी कंपनी का नाम याद आ जाए। नाम रखते वक्त ज़रूर ध्यान दें कि नाम जो है छोटा हो और सिंपल हो, प्रोनाउंसिएशन करने में आसानी हो, यानी कि ऐसे कॉम्प्लेक्स नाम आप न रख दें कंपनी का कि लोगों को लेने में ही कठिनाई का अनुभव होने लगे। तो नाम यूनिक हो, छोटा हो और आसानी से कोई भी उसको बोल सके। साथ में लोगो ज़रूर आपकी कंपनी का यूनिक होना चाहिए, लोगो देखते ही लोगों को ध्यान में आ जाए कि इस किस कंपनी का लोगो है। अब आते हैं लाइसेंस के ऊपर। तो लाइसेंस जो है मेनली तीन कैटेगरी के होते हैं। पहला है कि कंप्लीट मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस, यानी कि जिस प्रोडक्ट के लिए आप लाइसेंस लेंगे उसका मैन्युफैक्चरर भी आप ही रहेंगे और मार्केटिंग भी आप ही करेंगे। जो दूसरा होता है लोन लाइसेंस होता है, यानी कि आप अपने प्रोडक्ट जो है किसी भी थर्ड पार्टी के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में कराकर आप उसकी मार्केटिंग करेंगे। और जो तीसरा है वो है contract manufacturing, यानी कि किसी थर्ड पार्टी के लाइसेंस पे आप थर्ड पार्टी के ही मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से अपनी दवाएँ बनवाएंगे और सेल करेंगे। तो ये मेनली तीन तरीके के लाइसेंस हैं। पहला है कंप्लीट मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस, दूसरा है लोन लाइसेंस और तीसरा है contract manufacturing लाइसेंस। तो इसमें आपको खुद को डिसाइड करना है कि आप किस लाइसेंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। अगर आप खुद ही ओनरशिप चाहते हैं, खुद ही मार्केटिंग चाहते हैं, तो इसमें आपको जो है कंप्लीट मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो लाइसेंस के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण है वह है जीएसटी, क्योंकि बगैर जीएसटी रजिस्ट्रेशन के आप जो है कोई भी बिजनेस नहीं स्टार्ट कर सकते। तो जब सारी फॉर्मेलिटी हो जाए तो आप जीएसटी के लिए अप्लाई करें और जीएसटी का नंबर ज़रूर ले लें, तभी आप जो है कंपनी से बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। जो स्टाफ की रिक्वायरमेंट है वो मिनिमम आपके पास चार होने चाहिए, जिसमें कि दो आयुर्वेद से संबंधित होने चाहिए और दो टेक्निकल स्टाफ होने चाहिए, यानी कि दो बीएमएस डॉक्टर और दो फार्मासिस्ट होने ही चाहिए मिनिमम। इसके अलावा और भी स्टाफ की आपको ज़रूरत पड़ेगी जो कि आपको हेल्प करेंगे मैन्युफैक्चरिंग के प्रोसेस में। तो इन सारी चीज़ों की तैयारी कर लेने के बाद आपको जो है प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट है उसके लिए आप, आप लाइसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो अप्लाई करते समय किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी वो भी हम आपको डिटेल में बता देते हैं। तो जो सबसे पहला पेपर सबमिट करना है वो है plan and layout of premises, यानी कि जहाँ भी आप यूनिट को डेवलप करना चाहते हैं, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को, तो उस पूरे साइट का आपको लेआउट देना है और प्लान आपको सबमिट करना है अप्लाई करते समय। जो दूसरा है, आपको रेंट एग्रीमेंट या ऑनरशिप का पेपर चाहिए, उसको सबमिट करना है। जो तीसरा है डिक्लेरेशन ऑफ प्रोप्राइटर, पार्टनरशिप और डायरेक्टर, यानी कि अगर आप किसी के पार्टनरशिप में कर रहे हैं तो उसका एग्रीमेंट आपको देना पड़ेगा। अगर थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग करा रहे हैं तो उसका एग्रीमेंट के पेपर आपको देने पड़ेंगे। इसके बाद जितने भी मेडिसिन्स आप बनाना चाहते हैं, आयुर्वेद की औषधियाँ बनाना चाहते हैं, तो उनसे रिलेटेड पेपर आपको सबमिट करने होंगे। तो इस पेपर में क्या क्या है, तो एक तो है कि जो फॉर्मूलेशन आप बनाना चाहते हैं तो उस फॉर्मूलेशन से संबंधित जितने भी आपके मशीनरी चाहिए और जितने इक्विपमेंट्स चाहिए उन सब की लिस्ट आपको बनाकर सबमिट करनी होगी। इसके अलावा जितने भी आपने स्टाफ रखे हैं तो उन सभी स्टाफ का जो है certificates of academic qualification, experience certificate और उनके अपॉइंटमेंट लेटर, ये सब आपको जो है एप्लीकेशन के साथ ही सबमिट करना होगा। पासपोर्ट साइज फ़ोटो, जितने भी आपके पार्टनर्स हैं या जितने भी ऑनर्स हैं सबके पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको सबमिट करना होगा। जो जो ड्रग्स आप बनाना चाहते हैं उन सब के लेबल, यानी कि जब आप सेल के लिए मार्केट में देते हैं कि अलग-अलग पैकिंग होती है, अलग-अलग लेबल्स होते हैं, तो जितने भी आप प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं उन सब की लेबल्स क्या-क्या साइज़ में बनाना चाहेंगे, सबके साइजेज और सबकी पैकिंग, वो सब भी आपको एप्लीकेशन के साथ अटैच करना पड़ेगा। इसके अलावा सेल्फ एड्रेस्ड एनवेलप, यानी कि अपना पता लिखा हुआ उसमें लिफाफा भी आपको अटैच करना पड़ेगा, जिससे कि कोई भी कम्युनिकेशन करना हो तो विभाग आपसे कम्युनिकेट कर पाए। इन सब के अलावा clinical trial reports from three institutionally qualified Ayurvedic practitioners, यानी कि अगर आप कोई नया फॉर्मुलेशन चाहते हैं तो उसका ट्रायल आपने कहाँ किया है तो कम से कम तीन जो है आयुर्वेद के प्रैक्टिशनर का रिपोर्ट आपको सबमिट करना होगा और हर एक स्टडी में मिनिमम तीस पेशेंट्स पे होनी चाहिए। अर्थात जितने भी जगह पे आपने सेंटर्स पे आपने जो उस ड्रग का क्लिनिकल ट्रायल करवाया है उन सब का डिटेल आपको प्रोफार्मा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आपको सबमिट करनी होगी इसके साथ में ही। तो जब इन सारे डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके आप, आप अप्लाई कर देंगे तो उसके बाद जो है विभाग के जो भी रिप्रेजेंटेटिव होंगे वो आपके साइट का लेआउट चेक करेंगे, आपका प्रपो आपकी कंपनी की विजिट करेंगे और विजिट करने के बाद अपने जो है रिपोर्ट सबमिट करेंगे। और रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अगर आपकी रिपोर्ट पॉजिटिव है तो फिर आपको लाइसेंस जो है जारी कर दिया जाएगा और अगर कोई कमी है तो विभाग आपको सूचित करेगा कि आप जो निर्धारित अवधि है उसमें उन कमियों को पूरा करके आप फिर से दोबारा अप्लाई करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हमने आपको ब्रीफ में बताया कि अगर आप जो है कोई भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्टार्ट करना चाहते हैं तो कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट्स होती है। तो आज का यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए।